मेरे करन अजुन आएंगे, जमेन की छाती फाड़ के आएंगे, आस्मान का सीना चीर के आएंगे हेलो और वेलकम टू आरर सिनेपलेक्स आज की वीडियो में हम आपको हिंडी सिनमा की मशूर एक्टर स्ट्राखी गुलजार की उस काले और डरावनी रात का जिक्र करेंगे जिसमें उनके शरीर और चेहरे पर बेरहम पिटाई से नील और काले धब्बे पड़ गए थे और चौकाने वाली बात तो ये कि ये पिटाई किसी और ने नहीं बलकि फिल्म इंडुस्ट्री के एक बहुत मशूर डारेक्टर ने की थी लेकिन कौन है वो फेमस डारेक्टर ये जानने के लिए आपको वीडियो के अंत तक जरूर बने रहना होगा बॉलिवुड में सत्तर और असी की दशक में कई एक्ट्रिसिस ने अपनी एक्टिंग से सिल्वर स्क्रीन पर चमक बिखेरी लेकिन इन में राखी गलजार की बात ही कुछ और थी तुने चुआ दे दिल की लगी और बनी जाए फिल्म कभी कभी शर्मीली, लाल पर्थर, हीरा पन्ना, दूसरा आदमी जैसे दमाम हिट फिल्मों में काम करने वाली राखी का हर कहीं जलवा था लेकिन जहां प्रोफेशनली राखी का करियर बहुत सफल था तो वही नीजी जिन्दगी में उन्हें दो-दो पतियों से मिली रुस्वाई, धोखा और वो बेजज़ती जिसे उनके लिए भुला पाना बेहत मुश्किल रहा राखी का जन्ब विस्ट पेंगॉल के नाडिया डिस्टिक के राना घात में हुआ था लेकिन दिल्चस बात ये है कि उनका जन्ब 15 अगस 1947 में हुआ राखी की शादी 16 साल में बंगला फिल्मों के डायरेक्टर अजेब विश्वास से हुई थी अजेब विश्वास पहले फिल्म जन्रलिस्ट भी थे लेकिन राखी की ये शादी दो साल में ही तूट गई नहीं था अपने वक्त में राखी एक्टरिस आशा पारी के बाद दूसरी सबसे ज़्यादा फीस लेने वाली हिरोईन थी और उन्होंने 90 से ज़्यादा फिल्मों में काम किया जिस्वत राखी का करियर उचाहियों पे था उसी दौरान उनकी मुलाकात मशूर गीतकार और निर्देशक गुलजार साहब से हुई गुलजार साहब राखी के बंगाली कल्चर से काफी प्रभावित हुए और इन दोनों ने 1973 में एक दूसरे से शादी कर ली और तभी से इनका नाम राखी गुलजार पढ़ गया शादी के एक साल बाद ही दोनों बीटी मेगना के पैरंट्स बने और फिर अचानक एक खबर आती है कि राखी और गुलजार साहब एक दूसरे से अलग होने का फैसला ले चुके हैं दृसल इन दोनों के अलग होने की कई वजहे थे जिसका मीडिया में कई बार सिक्र हुआ सबसे पहले राखी की वो ख्वाइश थे जिसकी वजह से उनके और गुलजार साहब के बीस दिवार खड़ी हो गई दिसल शादी के पहले ही गुलजार साहब ने राकी को साफ साफ कह दिया था कि वो शादी के बार फिल्मों में काम नहीं करेंगी उस वक्त तो राकी गुलजार साहब के प्यार में पागल थी लिहाज़ा उन्होंने गुलजार साहब की ये शर्ट मान ली क्योंकि राकी को उस वक्त लग रहा था कि बेशक वो दूसरे डारेक्टर की फिल्मों में उन्हें काम करने ना दे मगर अपनी बनाई हुई फिल्मों में तो वो उन्हें जरूर रोल देंगे मगर बाद में ऐसा कुछ भी नहीं हुआ उस वक्त गुलजार सहब कई फिल्मों में काम कर रहे थे राकी को लगता था कि हो सकता है कि कभी गुलजार सहब उन्हें फिल्मों में हिरोईन बनने का ओफर दे ही दे मगर ऐसा कुछ नहीं हुआ और इसी बात ने राकी को बहुत परिशान कर दिया राकी को पता चला कि गुलजार साहब की फिल्म मौसम में उनकी कॉम्पिटिटर रही शवमिला टैगोर को उन्होंने साइन कर लिया है तो वो गुसे से आग वगुला हो गई और इसी वज़े से दोनों के रिष्टे में दरार आ गई वैसे तो इस तूटे हुए रिष्टे की कई और वजहीं बताई जाती है जिसमें फिल्म आंधी की सुचित्रा सेन का भी नाम आता है कहते हैं कि एक रात गुलजार साहब फिल्म आंधी के स्टार्स संजीव कुमार और सुचित्रा के साथ पाटी कर रहे थे जहां संजीव कुमार ने काफी शराप पी थी और नशे की हालत में उन्होंने सुचित्रा सेन का हाथ पकड़ लिया था जिसके बाद सुचित्रा कमरे तक गए और उनका गुस्सा शान करने की कोशिश करने लगे लेकिन जैसे ही गुलजार साहब सुचित्रा सेन के कमरे से बाहर निकल रहे थे तो वहां राखी पहले से ही खड़ी थी देर रात पती को सुचित्रा की कमरे से बाहर देखकर वो भड़क गए उस रात दोनो पर मरना मन्जुल है लेकिन आपके साथ जाना मन्जुल नहीं। यहां तक कह दिया था कि अगर राखी चाहें तो वो गुल्जार साहब से खुद पर्मिशन मांगेंगे। इत्वाक से गुल्जार साहब के फिल्म आंधी की शूटिंग भी कश्मीर में चल रही थी। और जैसे ही गुल्जार साहब ने राखी की बुरी तरह पिटाई की इस हाथसे के बाद राखी ने बिना गुल्जार साहब को बताए फिल्म कभी कभी साइन कर ली। राखी की ये बाद गुल्जार साहब को नागवार गुजरी और दोनों ने अलग होने का फैसला कर लिया। मैसे कुछ करीबी लोग तो इनके अलग होने के पीछे एक्ट्रिस मीना कुमारी और गुल्जार साहब की नस्दीकियों को भी मानते हैं। दोनों में अच्छी दोस्ती हुई और फिर दोस्ती प्यार में बदल गई और इनकी नस्दीकियों की वज़े से राखी और गुल्जार साहब के रिष्टे में दरार आ गए। मरने से पहले मिना कुमारी ने अपनी एक शायरी की डाइरी गुल्जार साहब को दी थी जिसे बाद में गुल्जार साहब ने पच्छ रवाया था। अगर एक हमसफर के रूप में दोनों को एक थपड और एक जिद ने हमीशा हमीशा के लिए अलग कर दिया। फिलहाल राखी मुंबई से दूर अपने पनवेल वाले फार्म हाउस में रहती है। इस वीडियो के बारे में अपनी राय हमें कॉमेंट के जरीए जरूर बताईएगा अगर आपके पास वीडियो से जुड़ा कोई और सुझाव है तो वो भी हमें कॉमेंट करके बताएं। वीडियो पसंद आई हो तो जल्दी से वीडियो को लाइक, शेयर, कॉमेंट करना ना भूले और अगर आपने आप तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारी आपसे गुजारिश है कि जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें और बगल में दिखने वाले बेल आइकन को भी प्रेस करें बॉलिवुड और बॉलिवुड स्टार्स के इंसाइड स्टोरी जाने के लिए चैनल के बाकी वीडियो को भी चेक आउट करें